नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल टेक्निकल समय। दोस्तों, आज हम बात करेंगे geyser के अंदर जो हीटिंग ऑटो कट होते हैं, जिससे गर्म होकर गीजर अपने आप बंद हो जाता है, उसको आप किस तरह चेक कर सकते हैं, ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, आपको करना इतना है कि बस ये वीडियो को पूरा देखना है लास्ट तक। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं वीडियो।
दोस्तों, इस तरह आप कनेक्शन कर सकते हैं। दो तार सीधे आएंगे, एक ऑटो कट में लग जाएगा और एक होल्डर में सीधा जाएगा और दूसरा होल्डर का तार है ऑटो कट में लग जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर मैंने हाई ऑटो कट लिया था और जिसको मैंने गैस की जो ब्लोवर होता है उससे तुरंत करके कट करके दिखाया। अब दोस्तों, जब ठंडा होगा तो ये अपने आप आएगा, दबाने से नहीं आएगा। अभी मैं इसको ठंडा करने की कोशिश करता हूँ और उसके बाद आप देख सकते हैं जैसे पानी में ठंडा किया और ये वापस आ गया। अब दोस्तों, अगर आपके पास गैस का ब्लोवर नहीं है तो आप इसको मोमबत्ती से भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं मोमबत्ती जलाऊंगा। मोमबत्ती जलाकर आप इसको देख सकते हैं। मोमबत्ती जलाने के बाद आप इसको यहाँ से इसकी जो नोक है इस पर कंटिन्यू रखें और ये थोड़ी देर में आपका ऑटो कट है जो बंद हो जाएगा। दोस्तों, ध्यान रखें, अगर आपको इनसे डर लगता है तो आप ये काम ना करें और करंट का विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों, इस तरह ये गर्म होगा जब ऑटो कट हो जाएगा। ऑटो कट होने के बाद दोस्तों आप इसको ठंडा कीजिए। अगर ठंडा होने के बाद ये दोबारा बल्ब जैसे बुझे, अभी ऑटो कट होगा और उसके बाद दोबारा मतलब ठंडा होकर बल्ब जल जाएगा तो समझिए आपका ऑटो कट ठीक है। अगर ये वापस नहीं आ रहा है या फिर मतलब कट नहीं हो रहा है तो समझिए ऑटो कट आपका ख़राब है, आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह आप अपने ऑटो कट को चेक कर सकते हैं। ये सिंपल तरीका। दोस्तों, जैसे बंद हो गया, अब हम इसको ठंडा करेंगे तो वापस आपका बल्ब जल जाना चाहिए। अगर बल्ब जल गया तो ठीक है, अगर नहीं जला तो ये आपका ऑटो कट ख़राब है।
तो दोस्तों, आपने देखा किस तरह मैंने आपको बताया कि geyser के हीटिंग ऑटो कट को आप किस तरह चेक कर सकते हैं और ये प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।